ये जो makka ki roti है दोस्तों, मैंने नहीं बनाया है, मेरे बगल के एक आंटी जी है ना, मैं उनसे ही ये makka ki roti बनवाई हूँ। बहुत ही झटपट बनाती है, बहुत ही जल्दी बनाती है, मशीन से भी फास्ट हम मतलब बोल सकते हैं। तो बहुत ही पारंपरिक तरीक़ा से ये makka ki roti बनाई है। तो सबसे पहले उन्होंने हमसे पानी गर्म करवाया और यहाँ थाली में ले ली है मक्का का आटा और जो गर्म पानी करवाई है ना, उनमें से थोड़ा थोड़ा डाल करके इसको गूँथ रही है और बोल रही है कि बहुत अच्छा सॉफ्ट गूँथाना चाहिए, तभी जा कर के मक्का का जो रोटी है फटेगा नहीं और सॉफ्ट सॉफ्ट बन के रेडी होगा। तो काफ़ी मतलब टाइम लगाया इन्होंने आटा को गूँथने में और बहुत फास्ट मतलब उनका हाथ भी चल रहा था। देखिए इस तरीक़ा से पूरा पहले डो तैयार कर दी, उसके बाद से इसको बहुत अच्छे तरीक़ा से मिलाते गई मिलाते गई। सबसे ज़्यादा जो टाइम है यहीं पर उन्होंने लगाया आटा गूँथने में। बोली कि जितना सुंदर जितना अच्छा आटा गुथाएगा उतना ही टेस्टी और सॉफ्ट आटा का जो रोटी है बन के रेडी होगा। तो देखिए कितना अच्छा ये आटा गूँथ के रेडी कर दी है। अब इसको बोली कि मतलब थोड़ा थोड़ा करके ही आटा को गूँथना चाहिए, बहुत सारा एक बार आटा गूँथ के रख देंगे तो रोटी बनाते समय में फट जाएगा। तो सारा को हमने यहाँ पे लोइया काट ली है। दोस्तों मैं तो सिर्फ कैमरा कर रही हूँ, आंटी जी बना रही हैं और खूब अच्छे से इसको गोल कर रही हैं। ये नहीं कि मतलब थोड़ा सा गोल करके हम छोड़ दें, ऐसा नहीं, काफ़ी टाइम लगाकर उसको गोल गोल कर रही हैं। देखिए आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा कर सकते हैं, लेकिन वो आंटी इतना ही साइज़ का बनाई, मीडियम साइज़ का। और ये चकला ली और चकला पर उन्होंने एक सूती कपड़ा हमसे मांगा, तो मैंने उनको दिया सूती कपड़ा और इस तरीक़े से उन्होंने बिछा दिया चकला पर और आटा थोड़ा सा लगा करके, मक्का का आटा ही है वो। और इस तरीक़ा से जो पेड़ा बनाई थी, जो मतलब लोइया बनाई थी, उसको चक्का की तरह हाथे से पहले कर रही है। बोल रही है डायरेक्ट हमें नहीं मतलब बेलना चलाना चलाना चाहिए, नहीं बेलना चाहिए। इस तरीके से चकला की तरह कर लो और नीचे थोड़ा सा कपड़ा पर मक्का का आटा डालते हुए हाथ से तरहथी से इस तरीक़े से धीरे धीरे करके थपथपाओ। देखो बहुत एक्चुअली ना ये बहुत सॉफ्ट आटा सानी है ना, बहुत टाइम लगाई थी आटा सानने में। तो देखिए कितना सुंदर गोल गोल ये आटा का रोटी बन के रेडी हो गया है। इतना तो दोस्तों सच बताऊं गेहूं का आटा का रोटी गोल नहीं होगा जितना सुंदर इन्होंने मक्का का आटा का रोटी गोल गोल बना करके रेडी कर दिया। और अब इसको इस तरीके से उठा करके और तावा गरम करके हम रखे हैं, उसी पर डाल रही है। हम कुछ नहीं कर रहे हैं दोस्तों, हम तो सिर्फ कैमरा कर रहे हैं, आंटी ही सब मैनेज कर रही हैं। और इस तरीक़े से घुमा घुमा कर देखिए कितना प्यार से बना रही हैं, है ना, बिल्कुल माँ के हाथ वाला स्वाद। और इसको देखिए कैसे पलट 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 के बना रही हैं। और मीडियम आंच रखी है यहाँ पे, बोली है कि ज़्यादा हाई फ्लेम मत रखो, नहीं तो कच्चा रहेगा तो फिर पेट जो है ख़राब हो सकता है। तो तावा पर ही फुला रही है।
इसको। और उन्होंने ये भी बोला कि अगर आ, मतलब मन करता है तुमको तो गैस पर भी मतलब आग पर भी इसको फुला सकती हो, तो हम दोनों तरीक़ा से हम तुमको बना देते हैं। और मुझे बहुत मन था मतलब मक्का का आटा का रोटी खाने का, तो लकली आंटी ने मतलब हम बोले तो बना दी। तो देखिए कितना अच्छा सारा जो इनका रोटी है ना एकदम गुब्बारे की तरह फूल फूल करके हुआ था। दूसरा जो तरीका बताई है वो थाली में आटा जो है थोड़ा सा रख दी और थाली में ही इसको देखिए किस तरीके से थपथपा देगी। और ये भी बाप रे इतना सुंदर गोल हो गया ना, मतलब मैं तो कैमरा कम कर रही थी और देख ज़्यादा रही थी, मशीन से भी फास्ट। देखिए किस तरीक़ा से गोल, इनको डर भी नहीं लग रहा है कि फटेगा टूटेगा, ऐसा कुछ नहीं है। और ना ही ज़्यादा मोटा बनाई है और ना ही ज़्यादा पतला बनाई है, मीडियम साइज़ का ही बनाई है। हालांकि उन्होंने बोला कि मक्का का जो रोटी होता है मोटा ही अच्छा लगता है, तो इस तरीक़ा से उन्होंने सारे रोटी को बना करके मतलब मिनटों में बोल सकते हैं रेडी कर दिया। और ये देखिए आग पर भी हमें सेक कर दिखा रही है कि देखो आग पर भी ऐसे तुम सेक लो। और हम जो बनाते हैं दोस्तों, हम भी बनाते हैं, लेकिन हम हाथ में ही थपथपा देते हैं, हम चकला बेलना और थाली में नहीं करते हैं। तो इन्होंने कुछ डिफरेंट मतलब बताया तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को भी बहुत अच्छा लग रहा होगा। आंटी का तरीका जो बनाने का इनका फास्ट तरीका है, है ना, बहुत अच्छा लग रहा होगा आप लोग आप लोग को। तो अगर अच्छा लग रहा है हमारे आंटी का तरीका तो आप लोग लाइक ज़रूर करिएगा। और सारे रोटी में इन्होंने बोला घी लाओ, तो घी नहीं था हमारे पास, तो बटर उन्होंने मिलाया। और देखिए फटाफट मिला रही हैं एकदम, मतलब फास्ट। इनका हर काम देख रहे हैं फास्ट ही फास्ट है। आटा भी गूंदना, बनाना, बटर सेकना, बटर मिलाना, हर चीज़ फास्ट फास्ट कर रही हैं। और हमसे इन्होंने चटनी पिसवाया, टमाटर, धनिया पत्ता और मिर्चा और लहसुन डाल के। ऐसे तो जो makka ki roti है दोस्तों वो सरसों के साग के साथ अच्छा लगता है, मछली के साथ अच्छा लगता है, चिकन के साथ अच्छा लगता है, लेकिन हम यहाँ पे धनिया पत्ता, टमाटर, मिर्चा, लहसुन का चटनी पीस रहे हैं। और ये चटनी हम सिलवट पर पीस रहे हैं, बहुत टेस्टी लगता है सिलवट का चटनी। तो आंटी बोला कि चटनी पीसो, तो देखिए मैं अब आंटी को चटनी पीसने के लिए कैसे दूँ बताइए, तो मैं खुद पीस रही हूँ। और आंटी जी से मैंने बोला कि नमक डाल दीजिए, तो देखिए वो नमक भी डाल रही हैं। बस इसको हम मिला लेते हैं। बिल्कुल माँ के हाथ वाला स्वाद दोस्तों ये makka ki roti में है। और इसका जो कॉम्बिनेशन है चटनी बहुत ही ज़बरदस्त है, है ना। तो ये देखिए चटनी भी हमारा बन के रेडी हो गया है और आंटी सर्व भी कर रही हैं चटनी। और हमने थोड़ा दिन पहले आंवला का मुरब्बा बनाया था, तो खट्टा मीठा तीखा सारे चीज़ चटनियाँ यहाँ पे है। इसी के साथ हम ये makka ki roti जो है इंजॉय करेंगे। आंटी देखिए आप लोग के लिए सर्व कर रही है कितना प्यार से, है ना, बिल्कुल। और आप लोग को ना तोड़ के थोड़ा सा भी खिलाए भी खिलाएगी भी, तो टेस्ट करके बताइएगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं Puja Food Vlog पर तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। और ये देखिए कितना आंटी ना प्यार से खिला रही है, ऐसे लगा रही है। मैं तो ये भी शॉर्ट ले लिया कि आंटी आप ये कर दीजिए। तो बहुत प्यार से अच्छा लग रहा था। Thank you so much दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए, और वीडियो को लाइक आप ज़रूर करिएगा।